भारत अब चीन की हर चाल का आसानी से जवाब दे पाएगा, क्योंकि भारत ने एक Submarine प्लान तैयार किया है। क्या है भारत का ये Submarine प्लान और उसके साथ क्या है चीन की वो चाल जिसके लिए प्लान तैयार किया गया है, वो हम आपको समझाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर तमाम न्यूज updates के लिए आपने News18 India के YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। चीनी नौसेना नंबर के हिसाब से दुनिया में सबसे बड़ी है और ये तेजी से अपना आकार बढ़ा रही है। तीन एयरक्राफ्ट कैरियर उसके पास मौजूद हैं और वो चौथे सुपर कैरियर की तैयारी कर चुका है। अभी नहीं, लेकिन अगले दो से तीन साल के अंदर ये एयरक्राफ्ट कैरियर हिंद महासागर क्षेत्र में भी दिखाई दे सकते हैं। Submarine और जंगी जहाज तो इस इलाके से होकर गुजरते ही हैं, लिहाजा एयरक्राफ्ट कैरियर और वॉरशिप का सबसे बड़ा किलर यानी कि Submarine की ताकत भारतीय नौसेना युद्ध स्तर पर बढ़ा रही है। दुनिया में फिलहाल तीन तरह के Submarine हैं। पहला डीजल इलेक्ट्रिक पावर्ड Submarine है। फिलहाल भारत के पास 16 डीजल इलेक्ट्रिक पावर्ड सबमरीन्स हैं और एक ballistic missile nuclear powered submarine है, जिसमें एक बैलिस्टिक मिसाइल न्यूक्लियर Submarine यानी कि एसएसबीएन आईएनएस अरिहंत तो सूत्रों के मुताबिक दूसरी अरिघात का निर्माण लगभग पूरा हो चुका है और जल्द वो भारतीय नौसेना में शामिल किया जाएगा। सूत्रों की माने तो भारतीय नौसेना को उनकी nuclear powered attack submarine SSN की मंजूरी भी सरकार की ओर से मिल सकती है। बैलिस्टिक मिसाइल न्यूक्लियर Submarine की खासियत अब क्या है ये आप समझिए। जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है कि वो Submarine जो कि परमाणु ऊर्जा से ऑपरेट करती हो, भारत के पास बैलिस्टिक मिसाइल न्यूक्लियर Submarine तो है, लेकिन अभी तक भारतीय नौसेना के पास कोई न्यूक्लियर पावर्ड अटैक Submarine यानी कि एसएसएन नहीं है। Diesel electric powered submarine Bharat के पास मौजूद है, लेकिन अगर इन दिनों में, इन दोनों में फर्क की बात करें तो इसमें जमीन आसमान का अंतर है। Submarine बनाई गई है पानी में गोता लगाने के लिए और पानी के अंदर छिपकर जितने देर तक रहें दुश्मन की नजर से भी बचा जा सकता है और दुश्मन पर अचानक हमला भी किया जा सकता है। पचास दिन समुद्र के अंदर रह सकती है ये Submarine. मौजूदा पारंपरिक डीजल इलेक्ट्रिक पावर्ड Submarine को चलाने के लिए बैटरी का इस्तेमाल किया जाता है और बैटरी चार्ज करने के लिए Submarine को पानी की सतह पर आना होता है, यानी कि दो से चार दिन के अंदर डीजल इलेक्ट्रिक पावर्ड Submarine को सतह पर आना ही होगा। और ऐसे में किसी बड़े लंबे अंडर वाटर ऑपरेशन में थोड़ी दिक्कत होती है, लेकिन न्यूक्लियर पावर्ड Submarine के पास सतह पर आने की ऐसी कोई मजबूरी नहीं। ये लंबे समय तक पानी के अंदर डाइव लगा सकती है। ये पावर पर नहीं बल्कि उस Submarine को ऑपरेट करने वालों के नौ सैनिकों की क्षमता पर निर्भर करता है। ये पचास दिन से ज्यादा पानी के अंदर रह सकती है। इसके अलावा बैटरी चार्ज करने की जरूरत ही इसमें नहीं पड़ती, क्योंकि न्यूक्लियर रिएक्टर के जरिए इसमें ऊर्जा बनती है जो कि लगातार चलती रहती है, तो उसे बैटरी चार्ज करने के लिए सतह पर आने की कोई जरूरत ही नहीं है। और जानकारी के मुताबिक ये भी मालूम पड़ा है कि Arihant class submarine light वाटर न्यूक्लियर रिएक्टर से लैस है। अरिहंत क्लास Submarine एक nuclear powered ballistic missile submarine है, जिसका नाम एसएसबीएन है, जो कि एडवांस टेक्नोलॉजी विसल प्रोजेक्ट के तहत इसका निर्माण 2004 में शुरू हुआ था और पाँच साल बाद 2009 में इसका सी लॉन्च हुआ और लंबे समुद्री परीक्षण के बाद साल 2016 में इसे कमीशन कर दिया गया। अरिहंत की खासियत की बात करें तो ये 110 मीटर लंबा है और 11 मीटर चौड़ा है। 700 किलोमीटर दूर तक ये आसानी से निशाना लगा सकती है। अरिहंत क्लास Submarine पानी के अंदर 24 नॉटिकल मील प्रति घंटे की रफ्तार से मूव कर सकती है और इसकी रेंज अनलिमिटेड है। इसमें 700 किलोमीटर मार करने वाली 12 के 15 submarine लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल है, जो न्यूक्लियर कैपेबल निर्भया मिसाइल को ऑपरेट कर सकती है। साथ ही ये छह टॉर्पेडो भी लेकर डाइव आसानी से लगा सकती है। जानकारी के मुताबिक यह भी पता चला है कि एटीवी प्रोजेक्ट के तहत कुल चार ballistic missile nuclear powered submarine बनाने का प्लान था, जिसमें से अरिहंत पहले आ चुकी है और माना यह जा रहा है कि इसी सीरीज की दूसरी अरिहंत क्लास Submarine, जिसका नाम अरिघात है, वो भी जल्द भारत की ताकत को बढ़ाने के लिए तैयार रहेगी। रिपोर्ट के मुताबिक 2017 में अरिघात को लॉन्च किया गया था। सूत्रों की माने तो सी ट्रायल को पूरा करने के बाद ये कमीशन के लिए तैयार है। अरिघात अरिहंत से थोड़ा और ज्यादा घातक होगी। इसके अलावा अरिहंत क्लास की बाकी दो Submarine S3, S4 का निर्माण भी जारी है। न्यूक्लियर Submarine के बेड़े में इसके अलावा भारतीय नौसेना को भी न्यूक्लियर पावर्ड Submarine के निर्माण की मंजूरी मिलने की उम्मीद है। अब सरकार इसके लिए मंजूरी तो दे ही सकती है और सूत्रों के मुताबिक सरकार इसी साल स्वदेश में ही न्यूक्लियर Submarine निर्माण के लिए मंजूरी दे सकती है। navy के पास फिलहाल एक भी न्यूक्लियर पावर्ड Submarine नहीं है। एसएसबीएन यानी कि बैलिस्टिक मिसाइल न्यूक्लियर Submarine और एसएसएन यानी कि न्यूक्लियर पावर्ड Submarine के प्रोपल्शन का सोर्स न्यूक्लियर रिएक्टर ही है, लेकिन एसएसबीएन साइज में एसएसएन से बड़ी है और उसी के तहत उसके रिएक्टर साइज और डिजाइन अलग-अलग हैं। नौसेना को उम्मीद है कि दो एसएसएन की मंजूरी सरकार की तरफ से मिल सकती है। नौसेना की Submarine फ्लीट की ताकत, भारतीय नौसेना अपने पुरान पुराने हो रही पनडुब्बियों की फ्लीट के रिप्लेसमेंट के लिए बड़ी तेजी से लगातार कदम आगे बढ़ा रहे हैं। उसी के मद्देनजर प्रोजेक्ट 75 के तहत भारत को तीन नई Submarine मिलने का रास्ता साफ हो गया है। अगर हम भारतीय नौसेना से Submarine प्लान के बारे में बात करें तो भारतीय नौसेना ने अंडर वाटर ऑपरेशन को अंजाम देने के लिए Submarine की तरफ फोकस करना काफी लंबे समय से शुरू कर दिया था। साल उन्नीस सौ सत्तानवे में भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय ने अपने Submarine प्रोग्राम प्रोजेक्ट को पिछहत्तर प्रोजेक्ट 75 के तहत 24 Submarine प्लान को आगे बढ़ाया, लेकिन 1999 में कारगिल युद्ध के बाद सीसीएस ने अगले 30 साल के Submarine बिल्डिंग प्लान के तहत पुराने प्रोजेक्ट 75 को नए प्लान को प्रोजेक्ट 75 India के तहत आगे बढ़ाया, जिसमें दो प्रोडक्शन लाइन में इन पनडुब्बियों के निर्माण को जारी रखा जाने पर काम शुरू कर दिया गया। अब तकनीक के आदान प्रदान के चलते भारत में ही पनडुब्बियों का निर्माण हो रहा है।
मझगांव डॉक लिमिटेड की को छह पनडुब्बियां बनाने का जिम्मा यहां पर दिया गया है और भारत ने फ्रांस के नेवल ग्रुप के साथ 2005 में प्रोजेक्ट 75 प्रोग्राम के तहत छह स्कॉर्पियन Submarine का करार किया। टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के तहत Mazagon dock limited ship builders limited को छह पनडुब्बियों के निर्माण का ये जिम्मा यहां पर दिया गया है। तो देखिए किस तरीके से Submarine ताकत यहां पर बढ़ाई जा रही है भारत की, जिसके तहत वो किसी भी क्षेत्र में खास तौर पर अगर चीन को जवाब देना हो तो आसानी से दे सकता है।